हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे केले की वर्भी इसके लिए हमने चार केले लिये हैं आधा लीटर दूदलिया है और हमें चाहिए 200 ग्राम चीनी गरी कबूरा काड़बं पॉर्डर थोड़े से बादाम और थोड़ा घी सबसे पहले हम ऐसे केलो को छीर लेंगे इनको हम ऐसी पीसेश में काट लेंगे एक पैन लेंगे पैन में हम दूद दालेंगे इसको हम बाट करेंगे अब इसमें हम केला एट करेंगे और इसको हम आशे चलाते हुए फोड़ते हुए चलाएंगे इसको आशे हम गाढ़ा होने तक चलाते चलाते पकाएंगे अब यह गाढ़ा हो गया है इसमें हम काडिमम पाउडर डालेंगे चीमी डालेंगे और उसके साथ ही इसमें हम एक चमस घीड डालेंगे इसको हम आशे बनेंगे चलाएंगे यह हमारी चीमी जल जाए और तक हम उसको आईसे खिलाते रहेंगे कर और हो गया है इसमें हम नारीयल का बुरा डालके और मिला देंगे हमने 100 ग्राम नारीयल का बुरा मिलाया है और यह अच्छे से हमारा मिल गया है अब इसको हम जमाएंगे अब हम यह थाली लिंगे और थाली में हम अच्छे से घी को लगाकर इसको ग्रीस करेंगे अच्छे से घी लगा लएगे अब इसमें हम अपनी प्रफि जमाएंगे इसमें ऐसे इसको डालकर फेला देंगे कि यह मारा गरम है इसको हम ऐसे कल्छी से फैला ढेंगे गिखिए जितनी मूड़्ी आपको बनाने ही अगर आपको पत्ली बनाने तो पतला पतला कर लिए मोटी बनाने है तो मोटा-मोटा फैला दीजे हम इसको पूरी थाली पे फैलाएंगे इस तरह को इसको हम फैला देंगे अब इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे फिर उसके बाद इसके पीस करेंगे आप देखिए मेरी बर्फि ठंडी हो गई यह अब हम इसके ऐसे पिसिस कर लेंगे आप को जितने बड़े पिसिस पसंद हो छोटिया बड़े जिस तरह से आप चाते हो अपने हिसाब से काट सकते हैं अब ऐसे बिड़े काट लेंगे तिकोने काट लेंगे यह केले की दर्फि जम गई है इसको मैंने पिसिस में काट लिया है और इसको बादाम से गार्णिश किया है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक कीजेगा और मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कीजेगा थैंक यू